हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका STUDY4INDIA पे। देखिए, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने यूनियन बजट 2019-20 के बारे में डिस्कस किया था। इसी चैनल पर अपलोड है, आप जाके उसको देख सकते हैं। UPPCS प्रीलिम 2019 को टारगेट करके ये वीडियो क्रिएट किया जा रहा है। निश्चित तौर पर इकोनॉमी सेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो पहले हम आपको बता दें कि इकोनॉमिक सर्वे क्या होता है। इकोनॉमिक सर्वे होता है कि यूनियन बजट वित्त वर्ष में जो चालू वित्त वर्ष होता है, उस चालू वित्त वर्ष में जो अनुमानित आंकड़े होते हैं प्लस वास्तविक आंकड़े होते हैं, तो उनको जो है इसमें सम्मिलित किया जाता है। वित्त मंत्रालय के द्वारा इसे तैयार किया जाता है और वित्त मंत्री के द्वारा संसद के समक्ष जो है इसे प्रस्तुत किया जाता है। तत्पश्चात जो है नेक्स्ट डे और यूनियन बजट को प्रस्तुत किया जाता है। तो इस बार सरकार ने इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 को 4 जुलाई 2019 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा यहाँ पर प्रस्तुत किया गया। यहाँ पर जो है सीएसओ द्वारा संकलित यानी कि सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस द्वारा संकलित आंकड़ों को वित्त मंत्रालय के द्वारा, वित्त मंत्रालय के द्वारा बजट के पूर्व जो है यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है। तो यहाँ पर बता दें दोस्तों कि सीएसओ प्लस एनएसएसओ यानी दोनों अलग-अलग संस्था थी। एक नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन थी, एक सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन थी। इन दोनों का अब जो है विलय कर दिया गया है। इसकी जगह पर राष्ट्रीय एनएसओ नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस यानी ऑर्गेनाइज या ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया गया है। तो ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। तो सीएसओ के द्वारा जो संकलित आंकड़े होते हैं वित्त मंत्रालय के द्वारा यहाँ पर प्रस्तुत किया जाता है, जिसे हम इकोनॉमिक सर्वे कहते हैं। तो यहाँ पर कुछ लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं, जैसे प्रधानमंत्री जी के द्वारा कुछ लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। 2014-15 के फाइनेंशियल ईयर तक इंडियन इकोनॉमी को 5 ट्रिलियन डॉलर की इंडियन इकोनॉमी बनाना है। वर्तमान में अगर हम बात करें तो 2.78 ट्रिलियन, ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी जो है इंडिया की है। और इसके इस 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी को प्राप्त करने के लिए जो इंडिया की जीडीपी रेट है उसको जो है 8% तक का लक्ष्य जो है निर्धारित किया गया है। इकोनॉमिक सर्वे में यहाँ पर 5 वर्ष की उपलब्धियाँ सरकार की भी बताई गई है कि 5 वर्ष में क्या-क्या उपलब्धियाँ अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में सरकार के द्वारा प्राप्त की गई हैं। तो जो भारत की समृद्धि विकास दर है वो चीन से अधिक है। दोनों डेवलपिंग कंट्री यानी कि विकासशील देश हैं। दोनों की अगर तुलना की जाए तो यहाँ पर भारत की पिछले 5 वर्ष में भारत की जो जीडीपी रेट थी वो चीन से अधिक थी, एक ये उपलब्धि है। इसके अलावा जो फिस्कल डेफिसिट है यानी कि राजकोषीय घाटा है जो 2013-14 में फाइनेंशियल ईयर 2013-14 में 4.5% था, वो घटकर 2018-19 में 3.4% हो गया है।
जबकि 2019-20 के बजट में सरकार का लक्ष्य है कि राजकोषीय घाटा को 0.1 परसेंट और डिक्रीज करते हुए 3.3 परसेंट का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कल के लास्ट वीडियो में हमने इसको डिस्कस किया था। इसके अलावा जो है 90 परसेंट जनसंख्या, भारत के 90 परसेंट जनसंख्या को आधार से जोड़ा जा चुका है। आधार आपको पता है, आधार कार्ड से जोड़ा जोड़ा जा चुका है। इसके अलावा सरकार के द्वारा 2014 में जो जैम की त्रिमूर्ति लाई गई थी, यानी कि जनधन योजना, आधार और तो जो जैम योजना त्रिमूर्ति लाई गई थी सरकार के द्वारा, यानी कि प्रधानमंत्री जनधन योजना, इसके तहत अब तक टोटल 35 करोड़ खाते जो है देश में खोले जा चुके हैं। इसके अलावा उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का भी शुरुआत सरकार के द्वारा की गई थी, जो एलपीजी कनेक्शन बांटने के उद्देश्य से है। 5 करोड़ एलपीजी कनेक्शन पिछले पाँच साल में बांटे गए हैं। वर्तमान में अगर हम बात करें तो वर्तमान में इसको लक्ष्य बढ़ाया गया है कि 8 करोड़ जो है एलपीजी कनेक्शन 2022 तक बांटे जाएँगे। इसके अलावा सरकार के द्वारा स्वास्थ्य में दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना, जिसमें पाँच लाख रुपए का स्वास्थ्य सहायता प्रदान किया जाता है, इससे इस योजना से अब तक लगभग ढाई मिलियन लोग लाभान्वित हो चुके हैं। लगभग 25 लाख लोग को लाभ, इस योजना का लाभ मिल चुका है। इसके अलावा विगत पाँच वर्षों में बोगीबील पुल का उद्घाटन किया गया है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कितनी लंबाई इसकी? 4.94 किलोमीटर है। ये रेल सह सड़क पुल है, यानी कि रेलवे ब्रिज भी है, सड़क की भी, सड़क ब्रिज भी है। इसे एशिया का दूसरा सबसे लंबा ये ब्रिज बनाया गया है, तो ये इस वजह से इम्पोर्टेंट हो जाता है बोगीबिल बिल, सॉरी बोगीबील पुल। इसके अलावा चौदहवां वित्त आयोग का यहाँ पर गठन किया गया था, जिसमें राज्यों का हिस्सा 32 परसेंट से बढ़ाकर जो है 42 परसेंट किया गया है, यानी राज्यों का हिस्सा को यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन जो है डॉक्टर एन के सिंह की अध्यक्षता में की गई है। अब सरकार की आगामी पाँच वर्ष की योजनाएँ क्या हैं उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात है 2014, सॉरी 2024 और 25 में 5 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी जो है इंडिया की बनानी है। इस प्रकार इंडिया भारत के जीडीपी रेट के अकॉर्डिंग भारत जो है विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी। जिस इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए भारत सरकार को 8 परसेंट की जीडीपी रेट को मेंटेन करना होगा। इसके अलावा विश्व उत्पादन वृद्धि भी 2019 में 3.3 परसेंट जो है अनुमानित की गई है। यहाँ पर निजी निवेश पर भी जोर दिया जाएगा आगामी आगामी पाँच वर्षों में। इसके अलावा प्रति व्यक्ति आय की अगर हम प्रति व्यक्ति आय की बात करें तो देश में गोवा में सबसे अधिक प्रति व्यक्ति आय है, उसके बाद सिक्किम, उसके बाद हरियाणा। तो ये क्रम याद रखना है, गोवा, सिक्किम, हरियाणा।
इसके अलावा खाद्यान्न उत्पादन की बात करें तो 2017-18 में खाद्यान्न उत्पादन जो है 284.8 मिलियन टन का रिकॉर्ड खाद्यान्न उत्पादन किया गया है। तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। विदेशी मुद्रा भंडार जुलाई के एंड तक विदेशी मुद्रा भंडार 422.2 बिलियन डॉलर का भारत सरकार के पास रहा है। 2018-19 में जो डायरेक्ट टैक्स है उसमें 13.4% की वृद्धि हुई है। ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कितने परसेंट की प्रत्यक्ष कर में वृद्धि हुई है, तो 13.4% की वृद्धि हुई है। जबकि वहीं अप्रत्यक्ष करों में कितनी वृद्धि हुई है, तो 16% की वृद्धि हुई है, क्योंकि इसी दौरान जीएसटी भी लागू किया गया था। एफडीआई प्रवाह की बात करें, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की, तो सबसे अधिक सर्विसेज में एफडीआई आई हैं, देन ऑटोमोबाइल, देन रसायन। तो ये क्रम याद रखना है, सेवाएं, ऑटोमोबाइल, रसायन में एफडीआई का प्रवाह सबसे अधिक देखा गया है क्रम वाइज। 2018-19 में आयात, सबसे अधिक आयात किस पदार्थ किसका किया गया है, तो पेट्रोलियम यानी कि कच्चे तेल का सबसे अधिक जो है आयात भारत सरकार के द्वारा किया गया है। जबकि सर्वाधिक निर्यात की अगर बात करें 2018-19 में, तो पेट्रोलियम उत्पाद का सबसे अधिक निर्यात किया गया है। यूएसए जो भारत का सर्वाधिक निर्यातोन्मुख देश बना, यानी कि सर्वाधिक निर्यात कहाँ पर किया गया है, तो सर्वाधिक निर्यात जो है यूएसए में किया गया है, उसके बाद यूएई, देन चीन। तो ये क्रम आपको याद रखना है कि सर्वाधिक निर्यात भारत कहाँ करता है, सबसे अधिक यूएसए में करता है, फिर यूएई में, फिर चीन में करता है। सर्वाधिक निर्यात वृद्धि पूरे वर्ल्ड स्तर पर देखा जाए तो नीदरलैंड में, नीदरलैंड में सर्वाधिक निर्यात वृद्धि बढ़ी है इधर बीच और 2018-19 के फाइनेंशियल ईयर में, जबकि आयात की वृद्धि जो है सबसे अधिक सिंगापुर में, सिंगापुर में हुई है। दुग्ध उत्पादन, मिल्क प्रोडक्शन में विश्व का 20% दुग्ध का उत्पादन जो है सिर्फ और सिर्फ भारत करता है और इस हिसाब से भारत जो है विश्व का सबसे अधिक दुग्ध उत्पादक देश है। लगभग 176 मिलियन टन का उत्पादन जो है पिछले फाइनेंशियल ईयर में किया गया था। प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता जो है सर्वाधिक पंजाब को, सर्वाधिक पंजाब जो है प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता यहाँ पर उपलब्ध है 1120 ग्राम। मछली उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, जबकि चीन का प्रथम स्थान है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछा जाता है, कच्चा इस्पात उत्पादन में भारत जो है अभी हाल ही में जापान को पिछाड़कर भारत जो है विश्व का दूसरा सबसे अधिक कच्चा इस्पात उत्पादन करने वाला देश बन गया है। तो पहले स्थान पर चीन है, दूसरे स्थान पर भारत है, तीसरे स्थान पर जापान है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछा जाता है, कच्चे इस्पात उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, दूसरा स्थान है, चीन, भारत, जापान। इसके अलावा दोस्तों कुछ उत्पादन, फसल उत्पादन के बारे में देख लेते हैं, क्योंकि इससे प्रश्न जो है जनरली पूछे जाते हैं। तो फसल उत्पादन की अगर हम बात करें तो चावल का सबसे अधिक उत्पादन अगर हम भारत में बात करते हैं तो पश्चिम बंगाल में, फिर उसके बाद पंजाब में, उत्तर प्रदेश में, यानी उत्तर प्रदेश में चावल के स्थान पर जो है तीसरा स्थान है चावल उत्पादन की दृष्टि से। गेहूँ उत्पादन सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में होता है, उसके बाद पंजाब, उसके बाद मध्य प्रदेश में।
वहीं मोटा अनाज का सबसे अधिक उत्पादन राजस्थान, then Karnataka, then Maharashtra. दाल का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश, राजस्थान, देन महाराष्ट्र। जबकि कुल खाद्यान्न उत्पादन की दृष्टि से अगर हम देखें तो उत्तर प्रदेश में कुल खाद्यान्न उत्पादन की दृष्टि से प्रथम स्थान, then Madhya Pradesh, then Punjab है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा मूंगफली पूछा जाता है, मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन कौन सा देश करता, सॉरी कौन सा राज्य करता है, तो गुजरात में सबसे अधिक मूंगफली का उत्पादन होता है, उसके बाद राजस्थान में होता है। ये सभी नवीनतम आंकड़े हैं, इसमें कोई परिवर्तन नहीं है, बिल्कुल ऑथेंटिक आंकड़े हैं, इसको आप जो है दिमाग में रख सकते हैं। इसके अलावा सोयाबीन की अगर बात करें तो सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है, उसके बाद महाराष्ट्र में। जबकि गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश, देन महाराष्ट्र में। कपास की अगर बात करें तो कपास का सर्वाधिक उत्पादन गुजरात में होता है, उसके बाद महाराष्ट्र में होता है। जबकि जूट में सर्वाधिक उत्पादन पश्चिम बंगाल और उसके बाद बिहार में होता है। कच्चा तेल उत्पादन में सबसे अधिक उस तरीके से देखा जाए तो ऑफ शोर जो होता है, यानी जो अपतटीय क्षेत्र होते हैं, वहाँ पर सबसे अधिक उत्पादन होता है। लेकिन राज्य की दृष्टि से अगर हम बात करें तो सबसे अधिक कच्चा तेल का उत्पादन राजस्थान में होता है, उसके बाद गुजरात, उसके बाद असम। ठीक है, कच्चा तेल का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान, गुजरात, फिर असम, ये क्रम है। इसके अलावा आयात की दृष्टि से शीर्ष देश कौन है, यानी कि सबसे अधिक आयात कौन सा देश किया, तो सबसे अधिक आयात जो है चाइना ने किया है, इसके बाद यूएसए ने, उसके बाद यूएई ने, यानी कि चीन नंबर वन कंट्री है, फिर यूएसए है, फिर यूएई है। निर्यात सबसे अधिक कौन सा देश करता है, तो निर्यात सबसे अधिक जो है यूएसए करता है, सेकंड पे यूएई है, थर्ड पे चीन है। ठीक है, तो यानी तीनों देश आयात और निर्यात की दृष्टि से दोनों महत्वपूर्ण हैं, आयात भी करते हैं और निर्यात भी करते हैं। तो यहाँ पर चीन सबसे अधिक, जबकि आयात की दृष्टि से चीन सबसे अधिक करता है, जबकि निर्यात सबसे अधिक कौन करता है, यूएसए करता है। अगर हम बात करें सर्वाधिक भारतीय हिस्सेदारी वाली निर्यात वस्तुएं, तो भारत सबसे अधिक निर्यात जो है चावल का करता है, उसके बाद मोती और बहुमूल्य रत्न जो होते हैं उनका निर्यात करता है, थर्ड पर जो है मसाले का निर्यात करता है। तो अगर ये प्रश्न पूछा जाता है कि भारत जो है सर्वाधिक किस वस्तुओं का निर्यात करता है, तो चावल का सर्वाधिक निर्यात करता है, देन मोती व बहुमूल्य रत्नों का, फिर उसके बाद मसाला का। तो दोस्तों टोटल इकोनॉमिक सर्वे से इतने रिलेटेड क्वेश्चंस जो है इसमें से कोई ना कोई प्रश्न आपको देखने को जरूर मिल जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम I S F R 2017 के बारे में डिस्कस करेंगे, जो ये पंद्रहवीं वन रिपोर्ट है, 12 फरवरी 2018 को जारी की गई थी। तो इससे प्रश्न भी मैक्सिमम पूछे जाते हैं, तो इसको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।